नमस्कार दोस्तों मैं मुकुंद्राउत आपका स्वागत है लॉंड्री नॉलेजाइन केमिकल्स में दोस्तों ये ओईल के ग्रीस के दाग रंगिन कपडों में हो या सपेत कपडों में हो ये हमारे लॉंड्री के रिगूलर दाग है तो grease का दाग हमारे laundry का regular दाग है और इसका solution हमारे पास 100% solution है चाहे वो रंगिन कपड़ों पे हो या फिर ये जो रंगिन कपड़ों पे हो या सपेत कपड़े पे हो साड़ी पे हो किसी पे भी हो ये oil grease का दाग का 100% solution है और आप guarantee दे सकते है तो दोस्तों इसी को कैसा निकलना है जो यसी आई स्टेंडरी मोर है तो उसको कपड़ा बिगर गीला की ये लगा देना है पहले और फिर जो एकसल स्टेंडरी मोर है ये इसके उपर लगा देना है कपड़ा बिगर गीला की ये प्रोसीजर करना है दोस्तों और ये बोटल के टोक से हमने रगड दिया है तो ये पूरा का पूरा दाग निकल गया इसको रभिंग करने से पहले ही निकल गया आप देख सकते हैं ये पूरा दाग निकल गया है तो हम दूसरे दाग को टार्गेट करेंगे ये ओईल ग्रीस का दाग अगर आपके लॉंडरी शॉप पे आता है तो दाग निकालने की ग्यारांटी दे दीजिए कि आपका दाग निकल जाएगा 100% पेट्रोल वाश करेंगे और इसको आप चार्ज लगा दीजिए कम से कम आपके हिसाब से कपड़े के हिसाब से 100-200 रूपे आप चार्ज कर सकते हैं और कस्टमबर को 100% to 99% ग्यारांटी दे सकते हैं तो फिर आपको बताता हूं कि ग्रीस का दाग कैसा निकलना है कपड़ा रंगिन हो या फिर वाइट हो और दाग पुराना हो नया हो कोई प्रॉब्लेम नहीं है ऐसा नहीं है कि कस्टमबर ने वाश किया तो नहीं निकलेगा कस्टमबर ने कितने भी बार उसको वाश किया हो तो भी वो 100% निकल जाएगा कोई प्रॉब्लेम नहीं है क्योंकि इसका हमारे पास परफेक्टली इलाज है तो फिर कस्टमबर को आप गयारांटी दे सकते हैं और याश्ट्रो चार्ज लगा सकते हैं ये देख लिजिए पहले हमने स्टियाई लगाया उसके बाद में हमने एक्सल लगाया और नॉर्मल हमने ब्रॉशिंग किया फिर क्या करना है फिर यही करना है स्टियाई पहले लगा देना है और फिर एक्सल लगा देना है दाग के हिसाब से कपड़े के हिसाब से हमें एक बार लगाना पड़े या फिर दो बार लगाना पड़े या तीन बार लगाना पड़े कपड़े के हिसाब से होता है और दाग नया है या पुराना है इसके हिसाब से होता है मगर हमें कस्टंबर को यह नहीं बोलना है कि दाग नया है, पुराना है, कच्चा है, पक्का है, कुछ ने, आपका काम हो जाएगा, दाग निकल जाएगा, पेटरोलोस करेंगे इसको और उसको चार्ज लगा देना है, अब भी क्या करेंगे, इधर का पूरा का पूरा दाग को टार्गेट करते हैं यह यह स्टेंड रिमोर लगा दिया आप क्या करेंगे एक्सल स्टेंड रिमोर लगा देंगे और बॉटल के टोक से थोड़ा रगड देते हैं मगर कपड़ा फिसल न जाए इस हिसाब से लगा देते हैं ऐसा नहीं है कि तेल का दाग या फिर ग्रिस का दाग इससे नहीं निकला तो उससे लगाओ उससे नहीं निकला तो वो लगाओ नहीं इससे ही निकल जाना चाहिए और इससे एक नहीं बहुत सारे दाग निकल जाना चाहिए दोस्तों हमारे कमपणी के जो चार स्टेंड रिमोर है एकसल, फ्लायर, यस्सियाई और स्ट्रोकर इसमें लॉंड्री के लगबग पूरे दाग कवर हो जाते है ये देख लीजिए ये पूरा निकल गया है इसी तरह से हम कस्टमबर को गयरांटी दे सकते है ग्रीस का दाग, ओयल का दाग कितना भी पूरा ना हो, कपड़ा कोंसा भी हो आप शौप पे उनको ग्यरांटी दे सकते है कि आपका दाग निकल जाएगा ये देख लीजिए जैसे ही आमने रबिंग किया तो वो पूरा निकल गया ये देख सकते है फिर यही क्रिया हम डबल, टिबल, कपड के हिसाब से, दाग के हिसाब से करते है, मगर वो निकल ही जाता है, और कस्टमबर भी खुश हो जाता है कि दो पैसे जादा गए, मगर दाग निकल गया, ऐसा दुकंदार ने नहीं बोला है कि आगली बार निकलेगा, उसके आगली बार निकलेगा, एक दपे ही निकल के दि दिया तो फिर हमारा भी नाम बड़ा हो जाता है आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा दाग था और पूरा का पूरा किलेर कर दिया है इसी तरह से ऑईल ग्रीस के जो दाग होते हैं आपके शौप पे अगर आ जाते हैं तो आप ग्यारांटी से कस्टमबर को ग्यारांटी दे दीजिए कि आपके दाग निकल जाएंगे और एक्स्ट्रो चार्ज लागा दीजिए फिर आपना ही फायदा है और कस्टमबर का भी फायदा है तो इसी तरह के परफेक्ट विडियो में मिलेंगे और ठीक है अब एक ये एक दाग दिख रहा है तो इसको भी मैं हर एक बार यस्याई लगा दिया बोटल की टोक से रगड दिया फिर एक्सल लगा दिया बोटल की टोक से रगड दिया और दाग गया इससे नहीं निकला तो वो लगा उससे नहीं निकला तो वो लगा वा ऐसा नहीं है परफेक्ट निकल जाना चाहिए और इससे ही निकल जाना चाहिए देख लेजी आपके सामने ऐसा नहीं है कि यह लगाओ वो लगाओ कुछ नहीं हमारे पास लॉंड्री के जो दाग है उसका परफेक्ट इलाज है तो परफेक्ट इलाज के कारण आप ग्यारांटी दे सकते है इसी तरह के perfect और guaranteed वीडियो के साथ मिलते है आगले वीडियो में जय हिन जय भारत